हमने महासागरीय मार्ग के संबंध में जो एक चमत्कारिक परिवर्तन लाने वाले जो दो मार्ग हैं, उनकी हमने बात की थी जिनसे पूरा अंतर्राष्ट्रीय व्यापार जो है उसकी सीमा बहुत छोटे से ही मार्ग से सिमट गई है, जिसमें हमने देखा स्वेज नहर मार्ग और पनामा नहर मार्ग। अब ये दोनों नहर मार्ग में आज हम थोड़ी तुलना कर लेते हैं, क्योंकि आपके परीक्षा के दृष्टिकोण से भी ये दोनों में तुलनात्मक अध्ययन जो है वो महत्वपूर्ण है। तो देखते हैं हम। अब सबसे पहला तुलनात्मक अध्ययन यदि हम करें तो हमने बात की, यदि अधिकार क्षेत्र की बात करें तो स्वेज नहर जो है वो मिस्र के अधिकार क्षेत्र में आता है, जबकि पनामा नहर जो है वो संयुक्त राज्य अमेरिका के अंतर्गत पनामा देश के अधिकार में है। दूसरी बात ये हो जाती है कि हमने देखा मानचित्र के भी माध्यम से कि स्वेज नहर भूमध्य सागर और लाल सागर को जोड़ता है, जबकि पनामा नहर जो है वो अटलांटिक महासागर और प्रशांत महासागर के मध्य स्थित है या उसका निर्माण किया गया है। अब यदि हम उनकी लंबाई, चौड़ाई और गहराई की बात करें तो स्वेज नहर की लंबाई है लगभग 165 किलोमीटर। इसकी चौड़ाई ये लगभग पैंसठ मीटर चौड़ी है और लगभग 11 मीटर गहराई है इसकी। और वहीं यदि हम पनामा नहर की बात करें तो हम देखते हैं कि लंबाई में ये स्वेज नहर से छोटी है 80 किलोमीटर लंबी है, लेकिन चौड़ाई जो है वो पनामा नहर की अधिक है स्वेज नहर की तुलना में। इसकी जो चौड़ाई है वो 90 मीटर है और हमने देखा स्वेज नहर जो थी वो पैंसठ मीटर चौड़ी थी और गहराई भी पनामा नहर की लगभग एक मीटर स्वेज नहर से अधिक गहरी है। इसकी गहराई जो है वो 12 मीटर गहरी है ये। और हमने देखा था कि इसीलिए स्वेज नहर के मार्ग में जो भी जलयान गुजरते हैं तो एक साथ दो जलयान को नहीं वहाँ से निकाला जा सकता। एक एक करके जब एक जलयान उसमें से निकल रहा हुआ होता है तो एक जलयान को थोड़ा सा वेट करना पड़ता है। जबकि पनामा नहर की चौड़ाई अधिक होने के कारण उस नहर से दो जलयान जो है वो साथ साथ गुजर सकते हैं। अब हम ये देखते हैं स्वेज नहर का जो निर्माण किया गया है जिस भूभाग में, वो पूरी तरह से समतल मैदानी भाग है जिसके कारण इसे बनाने में भी कम व्यय हुआ है। और हमने पनामा नहर के अंतर्गत बात की थी कि पनामा नहर जिस भूभाग में, जिस क्षेत्र में इसका निर्माण किया गया है, वो एक पठारी भूभाग है, जिसके कारण बहुत कठिनाई भी हुई है इस नहर मार्ग को निर्माण करने में और बहुत लंबे समय के अथक प्रयास के बाद इसका निर्माण किया गया है। और चूँकि ये पठारी भूभाग है, इसीलिए हमने एक और इसमें महत्वपूर्ण बात देखी थी कि इसमें कुछ लॉक सिस्टम या जल बंधक जो है वो बनाए गए हैं। तो ये आ, अगर हम पनामा नहर की बात करें तो पठारी भाग होने के कारण इसको बनाने में व्यय भी बहुत अधिक हुआ है। अब नेक्स्ट यदि हम देखें तो स्वेज नहर जो है वो अधिक जनसंख्या वाले देशों से होकर गुजरता है, क्योंकि वो पूरा आपके पश्चिमी यूरोपीय देश, फिर अफ्रीकी देश, पूर्वी अफ्रीकी देश से होते हुए अरब देश से होता हुआ आपके निकलता है। तो यहाँ पर अधिक जनसंख्या वाले देश स्थित हैं। इस कारण से इस नहर मार्ग से गुजरने वाले जो जलयान हैं, उन्हें यात्री और जो माल है, वो पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध हो पाते हैं या मिल जाते हैं। लेकिन हम पनामा नहर की बात करें तो चूँकि एक पठारी क्षेत्र है और इसके साथ साथ ये वाला जो एरिया है, वो कम आबादी वाला है। आप मानचित्र में भी देख सकते हैं जहाँ पर पनामा देश से ये होकर बनाया गया है। आ, तो उसके नीचे जो है वो दक्षिणी अमेरिका का आपका उत्तरी दक्षिणी अमेरिका के देश पड़ते हैं और हमको मालूम है चूँकि वो भूमध्य रेखीय क्षेत्र है दलदली क्षेत्र है आ, और उसके ऊपर जिस महासागरीय महासागर के क्षेत्र से होकर बनाया गया है वो पठारी भूभाग है। तो यहाँ जो आबादी है वो जनसंख्या हमें कम देखने को मिलती है जिस कारण से इस मार्ग से जो जलयान गुजरते हैं उन्हें यात्री एवं माल जो है वो दोनों ही कम मिलता है। स्वेज नहर में हम देखें इस मार्ग में कोयले की सुविधा उपलब्ध है लेकिन पनामा नहर की बात करें तो यहाँ पर कोयले की सुविधा का अभाव मिलता है। नेक्स्ट है आ, ये स्वेज नहर जो है वो कम गहराई है और चौड़ाई भी इसकी कम है और इसके जो तटीय क्षेत्र हैं वो बालू युक्त होने के कारण एक समय में एक ही जलयान जो है वो इसमें से गुजर पाता है। लेकिन पनामा नहर की बात करेंगे तो हमने अभी ऊपर देखा था कि इसकी गहराई भी अधिक है और चौड़ाई भी अधिक है, इसलिए जो बड़े बड़े जलयान हैं वो उनको प्रतीक्षा नहीं करनी पड़ती, वो बिना प्रतीक्षा किए वहाँ से गुजर सकते हैं। तो ये हो गई आपके स्वेज एवं पनामा नहर का जो है तुलनात्मक अध्ययन। और आपको इसको भी बहुत अच्छे से तैयार करना है। उन दो स्वेज नहर का भी अलग से आपको अध्ययन करना है और साथ ही पनामा नहर मार्ग का भी अलग अध्ययन करना है और दोनों ही बहुत महत्वपूर्ण है और इसके साथ साथ इनका तुलनात्मक अध्ययन भी उतना ही आवश्यक है।
अब हम बात कर लेते हैं विश्व के प्रमुख बंदरगाह के विषय में। बंदरगाह या पत्तन क्या है? हम इसे अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का द्वार कह सकते हैं। यह एक ऐसा स्थल होता है या ऐसा स्थान है जो आपके स्थल भाग और जल मार्ग को दोनों को आपस में जोड़ता है। इसीलिए हम इसे अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का द्वार कह रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर कोई भी निर्यात की गई वस्तु हो या आयात की जा रही वस्तु है, उसे यहाँ पर संचय करके, स्टोर करके रखा जाता है और उसके बाद इसे जहाँ-जहाँ निर्यात करना है उन स्थानों को निर्यात कर दिया जाता है या भेज दिया जाता है। एक प्रकार से बंदरगाह जो होते हैं वो अपने पृष्ठ प्रदेश के विकास के सूचक होते हैं, पृष्ठ प्रदेश या हिंटरलैंड। अब ये हिंटरलैंड शब्द आया है तो हिंटरलैंड या पृष्ठ प्रदेश को हम पहले समझ लेते हैं। ये आ, किसी स्थल भाग मतलब जहाँ पर वो पत्तन या बंदरगाह स्थित है, उस बंदरगाह के पीछे का जो क्षेत्र होता है या पीछे का जो स्थलीय भाग है वो उसके विकास का सूचक है, क्योंकि आ, वो स्थल भाग जो है या पृष्ठ प्रदेश जिसे हम कह रहे हैं जो बंदरगाह के पीछे स्थित है, वहाँ पर से बंदरगाह के माध्यम से वहाँ के जो माल हैं या जो पदार्थ वस्तुएँ हैं उनको वहाँ पर आ, उस बंदरगाह में स्टोर किया जाएगा, संचय किया जाएगा और उसके बाद वहाँ से आगे दूसरे देशों को या जल मार्ग के माध्यम से उन संचय की गई वस्तुओं का दूसरे देशों की तरफ जो है निर्यात किया जाता है, व्यापार किया जाता है। तो बंदरगाह के विकसित होने के लिए उस क्षेत्र के पृष्ठ प्रदेश का विकसित होना या वहाँ पर की अर्थव्यवस्था का, उद्योगों का विकास भी उतना ही आवश्यक है, क्योंकि उसी के ऊपर डिपेंड करता है कि वो बंदरगाह कितना विकसित बंदरगाह होगा और कितनी मात्रा में उस बंदरगाह से व्यापार किया जाएगा। तो ये हो गए बंदरगाह क्या है और अब हम देखते हैं कि इनके लिए क्या-क्या कंडीशंस, आवश्यक दशाएँ जो हैं वो होनी चाहिए।
जैसे जिस तट पर आ, कोई बंदरगाह बनाया जा रहा है, निर्मित किया जा रहा है, वहाँ पर की गहराई जो है, जल की गहराई पर्याप्त होनी चाहिए, जिसके माध्यम से कोई जलयान वहाँ पर रुक पाए, वहाँ पर आ, उसका स्टॉपेज हो। जैसे अभी हमने देखा था कि पनामा नहर की हमने बात की थी, तो पनामा नहर में हमने क्या देखा था, वहाँ कुछ लॉक सिस्टम बनाए गए हैं, क्योंकि जिस मार्ग में पनामा नहर का निर्माण किया गया है वहाँ पर वो क्षेत्र जो था वो क्या था, पर्वतीय था, तो वहाँ पर जल को, झील के जल को अंदर प्रवेश कराया जा रहा था और दोनों तरफ से जो लॉक सिस्टम के माध्यम से उसे गेट या हम ये कहें फाटक, सरल भाषा में कहें तो बंद कर दिया जा रहा था और जल तल को वहाँ ऊपर किया जा रहा था, जिससे जलयान वहाँ पर की जलयान की जो स्थिति है वो उससे थोड़ी ऊपर आ जाए। तो इसीलिए जल में पर्याप्त मात्रा में गहराई होनी चाहिए। दूसरा, आ, उस तटीय क्षेत्र या जिस बंदरगाह की हम बात कर रहे हैं वहाँ पर आ, एक सुरक्षित और विस्तृत रूप से जिसमें आ, बहुत सारे जलयान जो हैं वो वहाँ पर आके रुक पाएँ, तो विस्तृत पोताश्रय जो है वो पोत को या नाव को, किसी भी जलयान को आश्रय देने वाला है ना, तो विस्तृत भी और सुरक्षित रूप से, क्योंकि उन जलयानों की सुरक्षा भी उन बंदरगाहों के ही हाथ में होती है, तो ये दो चीज़ें वहाँ पर उपलब्ध होनी चाहिए, विस्तृत और सुरक्षित पोताश्रय उपलब्ध हो। नंबर तीन, जो बंदरगाह में माल लेकर या वस्तु या पदार्थ जो लाए जाएंगे वहाँ उन माल को उतारने के लिए या उसके जो पृष्ठ प्रदेश है वहाँ से जो माल को आयात किया जाएगा और स्टोर किया जाएगा, तो निर्यात हुई जो वस्तुएं हैं, निर्यात के लिए जो वस्तुएं हैं या जो आयात माल वहाँ पर मंगाए गए हैं, उनको आपस में फिर से डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए अलग-अलग देशों को पर्याप्त सुविधा होनी चाहिए। तो एक प्लेटफॉर्म होना चाहिए जहाँ पर उन सामान को उतारा जा सके और वापस डिस्ट्रीब्यूट किया जा सके, या जहाँ से निर्यात के लिए उन्हें भेजा जाना है तो बड़े-बड़े कंटेनर की सुविधा भी वहाँ से होनी चाहिए। फिर नेक्स्ट हम देखते हैं वहाँ पर जो उस क्षेत्र की जो पृष्ठ या पृष्ठभूमि या हम जो हिंटरलैंड की हमने अभी बात की थी, वो आपका एक संपन्न, हमने अभी कहा था कि ये आवश्यक कंडीशन है, दशा है कि कोई भी बंदरगाह है उसका जो पृष्ठ प्रदेश है वो औद्योगिक रूप से, नगरीकृत रूप से संपन्न होना चाहिए, क्योंकि वहाँ पर के लोगों का जीवन स्तर भी उच्च है, तो उतनी ही अधिक मात्रा में क्या होगा, उस पृष्ठ प्रदेश से यात्री के साथ साथ माल का भी आवागमन या परिवहन जो है वो उस बंदरगाह के माध्यम से किया जाएगा। तो ये आवश्यक है कि उस हिंटरलैंड या पृष्ठ प्रदेश जो है वहाँ पर सघन जनसंख्या, घनी आबादी हो।
वो एक संपन्न क्षेत्र हो और उन्नत परिवहन वाला होना चाहिए, क्योंकि उस पृष्ठ प्रदेश का जो परिवहन है जितना ही उन्नत होगा, जितना ही वो सड़क मार्ग या रेल मार्ग से उसकी कनेक्टिविटी होगी, उस बंदरगाह का विकास भी उतना ही अधिक होगा। फिर नेक्स्ट है आपका, वहाँ पर औद्योगिक प्रगति जो है वो अच्छी हो, पर्याप्त मात्रा में औद्योगिक विकास हो। और फिर जो वो तट है, जो बंदरगाह का जो तट है, उसकी नेक्स्ट कंडीशन है कि वो शीत ऋतु में जमनी नहीं चाहिए। अगर शीत ऋतु में वो जम गया तो जलयान वहाँ पर रुक नहीं पाएंगे। तो ऐसे बंदरगाह जिनका तट शीत ऋतु में जम जाता है, उनका भी अच्छी तरह से विकास नहीं हो पाता या वो परिवहन में अपनी उतनी अच्छी भूमिका जो है वो नहीं निभा पाते। तो ये हो गई बंदरगाह के लिए आवश्यक दशाएं जो होनी ही चाहिए किसी भी बंदरगाह के विकास के लिए। अब हम बात करते हैं हमारे विश्व में जो प्रमुख बंदरगाह हैं उनके विषय में। लेकिन उसके पहले भी जो बंदरगाह होते हैं वो भी अलग-अलग प्रकार के होते हैं। मतलब एक तो उनकी स्थिति के आधार पर वर्गीकरण हम देखेंगे कि कुछ बंदरगाह जो हैं वो आंतरिक बंदरगाह होते हैं। आंतरिक बंदरगाह जो है वो वो बंदरगाह होते हैं जो समुद्र तट में लगे बंदरगाहों का जो संबंध है वो किसी नदी या नहर, झील में जो स्थित बंदरगाह हैं उनसे वो करते हैं। मतलब ये तट पर स्थित बंदरगाह नहीं होते, वो किसी देश या महाद्वीप में के अंदर जो नदियां प्रवाहित हो रही हैं या झील होंगे या नहर, उनके किनारे ये बंदरगाह जो हैं वो स्थित होते हैं। और दूसरा जो है वो आपका तटीय बंदरगाह, तो वो किसी देश के समुद्र तट पर स्थित बंदरगाह होते हैं। ये हो गई बात अवस्थिति के आधार पर। अब हम इनमें कुछ विशेषीकृत विशेषताएं हम देखते हैं। जो जैसे कुछ बंदरगाह होते हैं जहां पर ईंधन भरने के लिए रुका जाएगा, कुछ बंदरगाह जो हैं नौ परिवहन के लिए फेमस होते हैं। तो इस आधार पर, उनकी विशेषता के आधार पर बंदरगाह का आ, कुछ वर्गीकरण किया गया है, उनकी हम बात कर लेते हैं। तो इनकी विशेषताओं के आधार पर हम बंदरगाह का वर्णन देखते हैं। इसमें पहला है आपका आंत्रेपो पत्तन, या हम जिसको बोलते हैं इंटरपोर्ट पोर्ट्स। ये ऐसे बंदरगाह होते हैं जिनके माध्यम से हम किसी देश के, मतलब किसी देश मतलब उसका जो पृष्ठ क्षेत्र है या हम जो हिंटरलैंड की बात किए हैं, तो उस देश का जो माल है, वस्तुएं जो हैं, उनका बड़े-बड़े गोदामों में क्या कर लेते हैं, संचय कर लिया जाता है। और उसके बाद जिसको, जिन देशों को उसकी आवश्यकता है उसके आधार पर उन देशों की तरफ उसका निर्यात किया जाता है।
तो ऐसे बंदरगाह को हम आंत्रेपो पत्तन या इंटरपोर्ट पोर्ट्स के नाम से जानते हैं। और इसके जो कुछ उदाहरण हैं, जैसे आप सिंगापुर है, कोपनहेगन है या लंदन जो है, यहाँ पर हम इस मैप में देख भी पा रहे हैं, ये इस आ, इसी प्रकार के कुछ इंटरपोर्ट पोर्ट्स के एग्जाम्पल हैं। अब हम बात करते हैं पोर्ट ऑफ कॉल, दूसरा इसका विभाजन है। ऐसे पत्तन जैसे कि आप ट्रेन में या बस में ही कभी बहुत लंबी दूरी की यात्रा करते हैं, है ना? तो बस क्या होता है, किसी बड़े स्टैंड पे रुकता है, वहाँ पर वो डीजल डलवाएगा और आप अपनी ज़रूरत के अनुसार वहाँ पर थोड़ा रेस्ट भी कर सकते हैं, कुछ खाने पीने की चीज़ें ले सकते हैं। तो उसी प्रकार ये इन क्या बोलते हैं, पोर्ट ऑफ कॉल जो है वो ऐसे बंदरगाह होते हैं जब बहुत लंबी दूरी की जो यात्रा की जाती है जलयानों के द्वारा, तो बीच-बीच में उन्हें ईंधन भरवाने के लिए और यात्रियों को विश्राम कराने के लिए, उनके खान-पान की व्यवस्था के लिए बीच में उन्हें ब्रेक देना पड़ता है। तो ऐसे बंदरगाह, जिन बंदरगाहों में जो समुद्री मार्ग से जब यात्रा की जा रही है, तो उस यात्रा के दौरान जब वो जलयान किसी बंदरगाह में रुक कर ईंधन भरवाता है, थोड़ा देर रेस्ट कर रहा है और यात्रियों के लिए भी वहाँ विश्राम और खान पान की जो व्यवस्था है वो की जाती है, तो ऐसे बंदरगाह जो हैं वो पोर्ट ऑफ कॉल कहलाते हैं। और हमने भी बात भी की थी जब हम समुद्री मार्ग की बात कर रहे थे, तो आपको ध्यान में होगा आपका हवाई द्वीप की जो राजधानी है होनोलुलु, वो इसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल है, क्योंकि हमने देखा था कि जब उत्तरी प्रशांत मार्ग और दक्षिणी प्रशांत मार्ग में यात्रा के दौरान जो है इस होनोलुलु में सभी जलयानों को रुकना ही पड़ता है ईंधन भरवाने के लिए। तो ऐसा ही एग्जाम्पल है होनोलुलु, उसके बाद अदन है और सिंगापुर। ये प्रमुख बंदरगाह ऐसे हैं जो पोर्ट ऑफ कॉल के उदाहरण हैं। फिर हम तीसरा देखते हैं तेल पत्तन, या जिसको हम बोलते हैं ऑयल पोर्ट। तेल पत्तन भी दो प्रकार के होते हैं, जैसे नंबर वन है जिसमें टैंकर पत्तन या हम इसको टैंकर पोर्ट के नाम से जानते हैं। ऐसे पत्तन जहाँ पर जो जलयान है उनके टैंकरों को भरने के लिए, ईंधन भरने के लिए वहाँ पर आधुनिक जो फैसिलिटी है वो उपलब्ध कराई जाती है। तो ऐसे बंदरगाह जो हैं वो टैंकर पट्टन पत्तन या टैंकर पोर्ट के नाम से जाने जाते हैं।
तो टैंकर पोर्ट की हम प्रमुख टैंकर पोर्ट की बात करते हैं तो हम देख रहे हैं दक्षिणी अमेरिका का वेनेजुएला है, वहाँ पर मराकैबो जो है वो इस प्रकार के पत्तन का प्रमुख उदाहरण है। हम ट्यूनीशिया में देखेंगे तो वहाँ असखीरा है। यदि हम लीबिया की बात करें तो वहाँ पर हमको त्रिपोली है और हमारे भारत में कोलकाता, कोचीन और बड़ोदरा जो है वो इसी प्रकार के टैंकर पोर्ट के ही एग्जाम्पल हैं। अब हम तेल पत्तन का जो दूसरा वर्गीकरण है वो देख लेते हैं। दूसरा जो है वो आपका परिष्करणशाला जो है पोर्ट या पत्तन कहलाता है। ये ऐसे बंदरगाह होते हैं जहाँ पर तेल परिष्करण शालाएँ जो हैं वो स्थापित होती हैं, जहाँ पर वो इस वर्ग के अंतर्गत आते हैं। इसमें प्रमुख रूप से हम देखेंगे तो आपका फारस की खाड़ी हम देख रहे हैं, यहाँ पर अबादान जो है वो इसका प्रमुख उदाहरण है। इसके बाद नेक्स्ट है आपका नौसैनिक पत्तन या नेवी पोर्ट्स। इस प्रकार के जो बंदरगाह हैं वो प्रमुख रूप से जो नौ सेना है या नेवी के जो लड़ाकू जहाज होते हैं उनके आने जाने के लिए या उनके जलयानों के रखरखाव की सुविधा जो है वो इस प्रकार के बंदरगाह में उपलब्ध कराई जाती है। अब प्रमुख बंदरगाहों की हम बात करेंगे तो इसमें आपका यदि हम अरब सागर में देखें तो अरब सागर के छोर पर स्थित ये कुछ ऐसे पाकिस्तानी बंदरगाह हैं, जैसे आपका पर्ल हार्बर हो गया और ग्वादर पत्तन, इसके प्रमुख उदाहरण हैं जो पाकिस्तानी बंदरगाह हैं, लेकिन इनका विकास किसने किया है? चीन ने। और भारत में भी जो आपका कोचीन और कारबार जो है वो इसी प्रकार के बंदरगाह के उदाहरण हैं। तो ये हो गई आपके विश्व के प्रमुख बंदरगाहों के प्रकार की बात। तो हमने इसमें पहले देखा कि अवस्थिति के आधार पर पहला आंतरिक पत्तन हमने देखा था और दूसरा तटीय बंदरगाह, और इनकी विशेषताओं के आधार पर हमने ये चार इनके प्रमुख प्रकार देखे। अब हम बात करते हैं विश्व में जो अलग-अलग क्षेत्र में प्रमुख बंदरगाह स्थित हैं वो कौन-कौन से हैं और वहाँ पर किस प्रकार का व्यापार जो है वो किया जाता है। तो सबसे पहले हम देखते हैं न्यूयॉर्क। हम न्यूयॉर्क की बात करेंगे तो ये बंदरगाह जो है वो संयुक्त राज्य अमेरिका के हडसन नदी के तट पर स्थित है। संयुक्त राज्य अमेरिका का हम देख रहे हैं उत्तर पूर्वी हिस्सा, और यहाँ पर ये हडसन नदी प्रवाहित हो रही है और इसके तट पर न्यूयॉर्क बंदरगाह जो है वो स्थित है। ये बंदरगाह विश्व का आ, प्रथम श्रेणी का हम कहें या आ, प्रथम श्रेणी का बंदरगाह है और अंतर्राष्ट्रीय स्तर का प्रथम श्रेणी का ही बंदरगाह इसे जो है वो कहा जा सकता है।
यहाँ हम देख रहे हैं ये बंदरगाह जो है इरी झील द्वारा जुड़ा हुआ है और झीलों के, इरी झील के मार्ग के द्वारा ही अन्य झीलों के मार्ग से ये आ, इसकी कनेक्टिविटी है जो आ, जुड़ी हुई है। अब इसके बाद हम बात करें, ये इसलिए इसका महत्व और ज़्यादा बढ़ जाता है क्योंकि ये बंदरगाह विश्व के जितने भी महाद्वीप हैं, चाहे हम यूरोप महाद्वीप की बात करें, हाँ, एशिया महाद्वीप हो, ऑस्ट्रेलिया की बात करें हम, तो ये सभी से तीनों महासागरों के माध्यम से जुड़ा हुआ है, चाहे वो हिंद महासागर हो, अटलांटिक महासागर हो या प्रशांत महासागर। इन तीनों ही महासागरों के मार्गों के माध्यम से ये विश्व के हर महाद्वीप से इसकी कनेक्टिविटी है। और न्यूयॉर्क जो है वो आपके रेल मार्ग के माध्यम से, नदियों के माध्यम से और सड़कों के माध्यम से भी, सड़क मार्गों के माध्यम से भी इसका हर जगह से, हर प्रत्येक स्थान से जुड़ाव हुआ है। अब हम बात करते हैं इस बंदरगाह के माध्यम से जो व्यापार किया जाता है। तो जब हम आयात की बात करें तो हम देख रहे हैं हाँ, इस बंदरगाह से रेशम, कहवा, चाय, जूट, लकड़ी या लुगदी, ये पदार्थों का जो है वो आयात किया जाता है अलग-अलग महाद्वीपों से। और इस बंदरगाह से किस प्रकार का निर्यात किया जाता है, तो वो चाहे कृषि यंत्र हो, वैज्ञानिक उपकरण हो, रासायनिक पदार्थ हो या तैयार माल, ये सब का निर्यात जो है इस बंदरगाह के माध्यम से विश्व के सभी स्थानों को किया जाता है। अच्छा, इसके पहले हम इसकी कनेक्टिविटी आपको इस आपके सामने मानचित्र है कि यहाँ पर हम देख रहे हैं ये हडसन नदी है और इसके तट पर आपका ये न्यूयॉर्क बंदरगाह स्थित है। और हम देख रहे हैं यहाँ पर कि आ, सभी जगह से इसकी कनेक्टिविटी हमको दिख रही है। एक जो रास्ता है पिट्सबर्ग से आ रहा है, आ, इधर से उसके दक्षिण में हम देखते हैं वॉशिंग वाशिंगटन से ये रास्ता जा रहा है, है ना। उसके बाद आ, बोस्टन से आ रहा है और इधर जो है यूरोप की तरफ एक जो रास्ता है आपका लंदन की तरफ जा रहा है। तो हम यहाँ पर देख रहे हैं चारों तरफ से इसकी कनेक्टिविटी जो है हर महाद्वीप और महासागर से लगी हुई है। अब हम बात करते हैं दूसरे प्रमुख बंदरगाह लंदन की। लंदन जो है वो ब्रिटेन के सभी स्थानों से रेल मार्गों के द्वारा जुड़ा हुआ है और ये बंदरगाह जो है वो टेम्स नदी के मुहाने पर, लंदन में टेम्स नदी के मुहाने पर आ, समुद्र तट से लगभग पैंसठ किलोमीटर की दूरी पर ये बंदरगाह स्थित है।
लंदन की सबसे ख़ास बात ये है कि ये सबसे बड़ा आपका पृष्ठ प्रदेश जो है वो इसका घनी आबादी वाला तो है ही, साथ ही साथ ये सबसे बड़ा औद्योगिक प्रदेश भी है और इसे कॉस्मोपॉलिटन सिटी या सर्वदेशिक नगर की संज्ञा भी दी जाती है। कॉस्मोपॉलिटन सिटी क्या है? जहाँ पर अलग अलग देशों के जो लोग हैं, निवासी हैं, वो एक जगह किसी देश में आकर रहते हैं। यहाँ पर हम एक प्रकार से कह सकते हैं सभी प्रकार के धर्म और संस्कृति का जुड़ाव होता है और इन सबको लेकर विकास का जो कार्य है वो किया जाता है। तो लंदन बंदरगाह को या इस सिटी को हम कॉस्मोपॉलिटन सिटी या सर्वदेशिक नगर के नाम से भी जानते हैं। लंदन बंदरगाह जो है वो एक सबसे बड़ा पुनर्निर्यात केंद्र है और विशेष रूप से ये चाय का सबसे बड़ा पुनर्निर्यात केंद्र है। मतलब यहाँ पर बहुत अधिक मात्रा में चाय का आयात किया जाता है और उसके बाद अलग-अलग स्थानों पर उसका फिर से उसको निर्यात किया जाता है। तो चाय का ये पुनर्निर्यात केंद्र है। इस मानचित्र के माध्यम से हम देख पा रहे हैं, बीच में आपको ये लंदन बंदरगाह, लंदन पत्तन दिख रहा है और उत्तरी क्षेत्र में उससे बोस्टन और कैम्ब्रिज मार्ग से ये जुड़ा हुआ है, बर्मिंघम से इसका जुड़ाव है और दक्षिण भाग की तरफ आपको दिख पा रहा होगा कि ये टेंट्रम और सैलिसबरी से जुड़ा हुआ है। तो ये हो गई लंदन बंदरगाह की बात। अब हम बात करते हैं सिंगापुर की। सिंगापुर जो है ये हिंद महासागर का आ, हम कह सकते हैं श्रेष्ठ बंदरगाह है, आ, माना जाता है इसे। और ये पूरे दक्षिण पूर्वी एशिया की हम बात करें तो पूरे दक्षिण पूर्वी एशिया का ये सबसे बड़ा व्यापारिक केंद्र माना जाता है, है ना। ये आ, तीसरी इसकी और विशेषता जो है कि ये सबसे अधिक कंटेनर क्षमता वाला, सर्वाधिक कंटेनर क्षमता वाला बंदरगाह है, जहाँ पर जहाज़ जो हैं वो सभी प्रकार के जहाज़ जो जलयान यहाँ पर आके रुकते हैं वो सुरक्षित रूप से खड़े रहते हैं। इसके साथ ही इसकी एक और विशेषता है कि ये आंत्रेपो पत्तन है ना, या इंटरपोर्ट पोर्ट और पोर्ट ऑफ कॉल के नाम से भी हम इसे जानते हैं। यहाँ पर से आपको चाय का, रबड़ का, है ना, चीनी, मसाले, इन सभी वस्तुओं का जो है वो निर्यात किया जाता है और यहाँ इस बंदरगाह में जो आयात की जाने वाली वस्तुएँ हैं वो प्रमुख रूप से मशीनें हैं, वस्तुएँ हैं विभिन्न प्रकार की और जो वैज्ञानिक उपकरण हैं वो यहाँ पर आयात किए जाते हैं। हमको पता है कि जितने भी वैज्ञानिक उपकरण या मशीनें जो हैं वो हम पश्चिमी यूरोपीय देशों से ही प्रमुख रूप से आयात करते हैं। अब आपके सामने ये मानचित्र यहाँ फिर दिख रहा होगा सिंगापुर बंदरगाह का। इसके केंद्र में सिंगापुर पोर्ट दिख रहा है, आ, सिंगापुर पत्तन आपको नज़र आ रहा है और हम देख रहे हैं इसकी जो कनेक्टिविटी या जुड़ाव है वो आपके कलकत्ता और जकार्ता से है, हांगकांग से इसकी कनेक्टिविटी है, इनसे जुड़ाव है। तो हम देख रहे हैं कि सभी तरफ से चारों दिशाओं से इस बंदरगाह की तरफ जो है वो मार्ग से इसका जुड़ाव है। अब हम नेक्स्ट बंदरगाह की बात करते हैं जो महत्वपूर्ण है आपका हांगकांग। हांगकांग जो है वो चीन के जो चीन है उसके पूर्वी समुद्र तट के पास स्थित है, हांगकांग द्वीप के पास। और इसी के जो उत्तर पश्चिमी क्षेत्र में, इस बंदरगाह के उत्तर पश्चिमी क्षेत्र में हांगकांग नगर भी स्थित है। आ, ये जो बंदरगाह है, जैसे हमारे भारत का मुंबई बंदरगाह, मुंबई बंदरगाह प्राकृतिक बंदरगाह है, ठीक उसी प्रकार हांगकांग भी एक प्राकृतिक बंदरगाह है। यहाँ पर स्वतंत्र व्यापार किया जाता है और प्रमुख रूप से निर्यात की जाने जो वाली जो वस्तुएँ हैं उनमें हम बात करें तो चाय है, चीनी है, टीन, अफीम और तेल जो है उसके साथ साथ कपास का भी यहाँ पर निर्यात किया जाता है। और हम फिर से देखें तो यहाँ पर भी वही बात होगी कि पश्चिमी, प्रमुख रूप से पश्चिमी यूरोपीय देशों से ही यहाँ पर जो मशीनें या वैज्ञानिक उपकरण आयात किए जाएँगे और इसके साथ साथ आपके चावल, वस्त्र और मोटर कार जो प्रमुख इस्पात सामान है उनका भी आयात जो है वो किया जाता है। अब हम यहाँ पर हांगकांग की भी कनेक्टिविटी देखें तो इसको हमको नज़र आ रहा है कि प्रमुख रूप से ये आपके दक्षिण पश्चिमी क्षेत्र में क्वांगचाऊ इससे संबंधित है या इधर की ओर मार्ग गया हुआ है। और हम दक्षिण पूर्वी क्षेत्र की बात करें तो यहाँ पर आपको मनीला से ये इसका संबंध जो है वो दिख रहा है। अब हम फिर नेक्स्ट जो आपका है महत्वपूर्ण बंदरगाह टोक्यो की बात करते हैं। अब टोक्यो का हम देखें तो ये हमको पता है टोक्यो जो है वो जापान की राजधानी है, है ना। हाँ, इस पत्तन की या इस बंदरगाह की गहराई जो है वो बहुत अधिक नहीं है, इसीलिए इस बंदरगाह में आपके सामान्य गहराई के जो पोत या जलयान हैं वही यहाँ पर रुक पाते हैं या आश्रय ले पाते हैं।
इसके साथ साथ हम देखें कि बहुत अधिक गहरा बंदरगाह नहीं होने के बाद भी जापान का जो अधिकतर व्यापार है वो इसी बंदरगाह के माध्यम से किया जाता है। लगभग ट्वेंटी फाइव परसेंट जो व्यापार है वो यहीं से होता है। यहाँ भी हम देखें तो जो वस्तुएँ आयात की जाती हैं उसमें प्रमुख रूप से है पेट्रोलियम, कॉफ़ी, खनिज, अलग अलग प्रकार के जो दूध प्रोडक्ट्स हैं, चाहे वो पनीर हो, आ, इस टाइप की दूध सामग्री या दूध से बने जो पदार्थ हैं वो आयात किए जाते हैं। चमड़े का सामान या खाद्यान्न ये प्रमुख आयात किए जाते हैं। और यहाँ से जो निर्यात की जाने वाली वस्तुएँ हैं या जो पदार्थ हैं उनकी हम बात करें तो आ, मशीनें, वस्त्र हैं, जलपोत के जो उपकरण हैं, रासायनिक पदार्थ या आ, मोटर कार, गाड़ियाँ, कागज़ और अलग-अलग प्रकार के विद्युत उपकरण जो हैं वो यहाँ से, इस क्षेत्र से, इस बंदरगाह से निर्यात किए जाते हैं। हम फिर से यहाँ पर आ, इस मानचित्र में देख पा रहे हैं, यहाँ पर आप देख रहे हैं टोक्यो केंद्र में स्थित है और उसके दक्षिण की तरफ सिंगापुर और शंघाई से ये जुड़ा हुआ है। फिर हम दक्षिण पूर्वी क्षेत्र की बात करें तो आपको देख दिख रहा होगा कि एक मार्ग मनीला से जा रहा है और टोक्यो से जुड़ रहा है। इसके बाद उसके लगभग पूर्व की ओर से संयुक्त राज्य अमेरिका से एक मार्ग आ रहा है, टोक्यो से इसका जुड़ाव है। तो ये हो गई बात टोक्यो बंदरगाह की। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट आपका है सिडनी। तो आ, सिडनी जो है वो ऑस्ट्रेलिया के दक्षिण पूर्वी तट पर स्थित है। हम यहाँ पर मानचित्र में देख भी रहे हैं, ये ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप है और इसके दक्षिण पूर्वी क्षेत्र में आपका सिडनी स्थित है जो कि समुद्र तट पर है। और सिडनी का भी जो पृष्ठ प्रदेश है या हम हिंटरलैंड की बात करें तो ये एक धनी आ, धनी जन समुदाय वाला क्षेत्र है, है ना। यहाँ से प्रमुख रूप से ऊन, कोयला, गेहूँ, मांस जो यहाँ पर उत्पादित होता है, इन और फलों का आ, इस बंदरगाह से जो है निर्यात किया जाता है विश्व के अलग-अलग क्षेत्रों में। और आ, इसके साथ-साथ जो मशीनें हैं या कपड़े हैं, रासायनिक पदार्थ हैं, उन सभी का आयात किया जाता है। यहाँ पर आ, सिडनी की हम बात करेंगे तो यहाँ जो रेल के इंजन हैं, चीनी है, साबुन है और मशीनों को बनाने के बहुत से कारखाने जो हैं वो स्थित हैं। अब इसमें भी हम देख रहे हैं एडिलेड्स से जुड़ा हुआ है और आपके दक्षिण पूर्वी क्षेत्र से ये न्यूजीलैंड से इसकी तरफ जो है वो मार्ग जाता है सिडनी से।
अब हम बात करते हैं मुंबई बंदरगाह की, जो हमारे भारत में स्थित है, भारत के पश्चिमी तट में स्थित है, दक्षिण पश्चिम तट में स्थित है और ये भारत का एक प्रमुख बंदरगाह है। और किस प्रकार का बंदरगाह है? ये एक प्राकृतिक बंदरगाह और सुरक्षित, प्राकृतिक रूप से सुरक्षित बंदरगाह भी है। यहाँ से हम देखेंगे कि जो सूती वस्त्र हैं, खालें हैं, अलग-अलग प्रकार की जो मशीनें हैं, कृत्रिम रेशा है, प्लास्टिक का सामान है या चीनी जो है वो यहाँ पर से निर्यात की जाती हैं। और अलग-अलग प्रकार के जो कृषि उपकरण या यंत्र हैं, उर्वरक या खाद की हम बात करें, पेट्रोलियम है, रबर है, वैज्ञानिक उपकरण या जो मोटर कार हैं, ये विश्व के अलग-अलग भागों में स्थित जो देश हैं वहाँ से यहाँ पर आयात किए जाते हैं। यदि आप यहाँ पर मानचित्र में देख रहे होंगे तो हम देख रहे हैं कि लगभग पश्चिम की तरफ से आपको कराची से एक मार्ग आ रहा है और मुंबई बंदरगाह तक इसका जो जुड़ाव है। हम लगभग दक्षिण की तरफ देखें तो यूरोप से एक मार्ग आया हुआ है और दक्षिण पूर्वी क्षेत्र से कोलंबो से इसका जुड़ाव है जो श्रीलंका में स्थित है। तो ये हो गई बात विश्व के जो प्रमुख बंदरगाहें हैं ये कहाँ पर स्थित हैं और यहाँ पर आ, इनकी जो प्रमुख बातें हैं वो क्या हैं, कौन-कौन सी प्रमुख वस्तुएँ वस्तुएँ जो हैं वो यहाँ से आयात की जाती हैं और निर्यात की जाती हैं। हम फिर से कह रहे हैं कि बोर्ड परीक्षा के दृष्टिकोण से आपको मानचित्र पर बहुत फोकस करना है, क्योंकि हम यदि मानचित्र के माध्यम से पढ़ते हैं तो हमको कहीं भी रटने की आवश्यकता नहीं है और मानचित्र के द्वारा ही आपको लगभग दो नंबर के जो क्वेश्चन हैं, प्रश्न भी आपसे पूछे जा सकते हैं। तो आपको आपने अभी तक जितने भी यातायात या परिवहन के साधन देखे हैं सभी में आपको मानचित्रों को फोकस करना है।